प्रेंज कैसा है आप लोग मेरा नाम है विश्णू और मैं आपका स्वागत करता हूँ बारकेग में आज मैं फिर से वापस आया हूँ एक हिंदी वीडियो लेकिए येस बहुत ही अरसे के बाद में ये हिंदी वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि आज जो मैं विश्णू आप इसके उपर प्लीज वीडियो बनेए क्योंकि लोग चलना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको आज के विश्ण के बार में बता दूँ आज मैं बात करूंगा पाच रेड वाइन्स के बार में जो की इंडियन है और आपको ज़रूर ट्राइ करनी चाहिए आपको तो पता ही है हैं मैंने डियो बाना पाइब आज था कि रेडवाइन से खाने के सात और करने के भााद के पिया जा जा सकता है कि इतने बड़िया है जिसके बहुत सारी हेέλस ब्हां पेनंफित्स है ज़ँ दु Mé पसंद नहीं हो तो आपको एक बार आटलिस ट्राय करना चाहिए क्योंकि आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ जिसमें मैं बताऊंगा कि रेडवाइन पी कैसी जाते हैं और कैसे आप उसके बड़े से बड़े आ फ्लेवर बड़े से बड़े स्वाद का आनदा ले सकते हैं और किस खाने के साथ उसको पी सकते हैं और जिससे आपको बहुत ही मजा जाएगा तो चलिए बिना देर किये हम आज का विशे चलों करते हैं तो चलिए दोस्तों बात करते हमारे पहले वाइन के बार में हमारे लिस्ट मैं पहली वाइन है कैवर्ने सिराज बाय सुला जया यह वही 수 ला वायनरी है जो कि नासिक में स्थाइक है कि कि यै यह सुला वायनरी जो कि काफी karşı सुय बायन बड़े दोस्तों देशों मेंEST कि वायन बिकी जाती है और लोग उसको पसंद करते हैं तो बात करते हैं गंधर के वायन i वाइन 70% शिराज अंगूर से बनती है और 30% क्यापनेश सेवनियों अंगूर से बनती है जिसमें 13.5% अलकोहूल होता है दोस्तों और यह काफी बढ़िया वाइन है तो यह क्यापनेश शिराज बाइसुला जिसमें आपको अरोमाज मिलेंगे स्पाइस स्मोकीनिस जिसके आपको ब्लूबेरी और ब्लैक बेरी का भी गंध मिलेगा दोस्तों यह एक बहुत ही लेवरफुल वाइन है दोस्तों जो की एक मीडियम बॉडिट रेड वाइन है जो के आपके क्रिल्ड मीट के साथ और हाड चीज के साथ आपको सेवन करनी चाहिए यह वाइन इंडिया क सबसे बहतरी सेलिंग वाइन बन चुके है दोस्तों और मैं चाहूंगा कि आपको यह ज़रूर ट्राइ करनी चाहिए और यह वाइन आपको मिल जाएगी 900 रूपे के आसपास और जो की बहुत सारे जगाव में इसले अविलेबल है आप कही भी उसको खरीच सकते हैं चले द यह सेते वाइन बनी है 60 प्रतिशत साइजियो वेजे अंबूर से और 40 प्रतिशत कैबरने सोवनियों अंबूर से जिसमें 13.5 प्रतिशत अलकोहल होता है दोस्तों और यह वाइन आपको मिल जाएगी 1700 रूपे के आसपास यह सेते वाइन बाए प्रतेली दोस्तों यह एक प अगर जैसे ही आप उसको स्निफ करेंगे जैसे ही आप उसकी खुश्बू देखना चाहेंगे आपको मिलेगा उसमें स्मोकी और वोडी फ्लेवर जो की साथ ही आपके लिए लाएगा टबैको और डार्क प्लम का खुश्बू भी दोस्तों तो यह बहुत ही ज्यादा स्वा बॉल शुक्तव के आज-पास आपको कही पर भी मिल जाएगी तो शडूर उस्मय्न का सेवन कीजिए और मेरे को पता कीसी और आपको आदर बात करते हैं दूस्तों और यह वाइंग्लूर करनाट का में तो यह मैं दोस्तों बहुत ही स्मूद और वेजटेबल पास्ता के साथ पैर कर सकते हैं जिसके साथ पीके आपको बहुती मज़ा आने वाला है तो जरूर ट्राइ कीजए यह हमारी तीसरी वाइन और यह वाइन आपको मिल जाएगी साथ सो पचास उपए में जो की साथ सो पचास एमिल की ही बॉटल रहेगी और यह इज़ी ले अविलेबल है हर जगाओ पे आप कहीं भी इसको खरीच सकते हैं चलिए अब हम बात करते हैं हमारे चोथी वाइन के बार में हमारे लिस्ट में चोथी वाइन है फोर सीजन्स बारिक रिजर्व शिराज जी हाँ यह वो वाइन है जो की बारा मती में फोर सीजन्स वाइनरी में बनती है जो की बनी हुए है 87 प्रतिशत शिराज अंगूर से और 10 प्रतिशत कैबरने सुविनियों अंगूर से और 3 प्रतिशत वियोनियर अंगूर से इस वाइन में 13 प्रतिशत अगोल के मात्रा होती है दोस्तों और जिसका दाम 1000 रुपय है जो कि आपको गई पर भी मिल जाएगी रिजर्वश शिराज पैस पैस यह एक ऐसी वाइन है दोस्तों जो कि फुल बॉडि रेड वाइन है और जिसमें आपको हर सिप में अरदी ओर प्र दिश्टी नोट्स मिलेंगे दोस्तों और जैसे यह आप उसको sniff करेंगे जैसे उसकी आप गंद लेंगे आपको उसमें राइप ब्लैक बेरी मतलब पका हुआ प्लैक बेरी और स्मोकी नोट्स मिलेंगे दोस्तों मैं चाहूंगा कि हमारी लिस्ट की चोती वाइन भी आप ज़रूर ट्राइ कीजिए आपको बहुत पसंद कि यह वाइन के साथ हुआ going now को आपन का आञिनयगे सकते हैं रेड मिड के साथ जो कि स्मोकी रहे और चाहरे ब्लैडड मुश्रूम या वेज Serve के साथ भी आप उसको पेर कर सकते हैं और उसके साथ कि इस वाइन का आनंद ले सकते हैं का मिल् linen का आम इसमें बाच्वे से बनती है शेराज और कैबरने सोविनियों जिसमें अलकोल की मात्रा होती है 14 प्रतिशत दोस्तों और इसका दाम 1050 के आसपास रहेगा और ये भी वाइन आपको कहीं पर भी एविलेबल मिलेगी आप कहीं से भी इसको खरीच सकते हैं दोस्तों ये बढ़िया वाइन है ये व मूद फुल बॉड़िड वाइन है दोस्तों इस वाइन में आपको गंद मिलेगी लाल और काले फलो की और उसके साथ ही थोड़ा स्पाइसिनेस में रहेगा दोस्तों जैसे हैं आप इस वाइन को टेस्ट करेंगे आपको उसमें नोट्स मिलेंगे चोकलेट, वैनिला, मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि शेराज और कैवरे सुवनियों का जो ब्लेंड है जो की मिक्स है वो बहुत ही ज्यादा इजदार्द है बहुत ही ज्यादा रिस्पेक्टेड है इंडियन वाइन में तो मैं चाहूंगा कि आपको यह वाइन ज़रूर ट्राइक करने चाहिए और इसका experience करना चाहिए प्लीज जैसे ही आप यह वाइन ट्राइक करेंगे मुझे कमेंट में जरूर बताए यह वाइन आपको कैसी लगी यह वाइन भी आप ट्राइक कर सकते हैं रेड मिट के साथ या फिर लाल तंदूरी चिकन के साथ और कुछ ग्रिल्ड वेज चाहिए रिकवेस्थ किया था उन लोगने भोला था कि आप इस वर Wii-a में ब बने चाहिए यह भाई के जो चुख 1500 तो कि 5 जो जो की रेंज करते थे बोसों से ira सट्रासों के के दौरान अगर आप कुछ प्लाइन कर रहे हैं अपने दोस्तु के साथ या फैमिली के साथ और कोई फंक्षन तो यह वाइन्स को जरूर उसमें स्थान दीजे दोस्तों और आप भी टेस्ट कीजे दूसरों को भी टेस्ट करवेगे क्या पता उनको भी यह वाइन्स पसंद आज जाए और अगर आप ये वाइन्स चूज करेंगे आपके इवेंस के लिए आप खुद को किसी अच्छे कंपरी के साथ आपका उनके सामने बहुती अच्छा ब्रेशन भी बन सकता है दोस्तों तो ज़रूर ज़रूर इन वाइन्स को ट्राय करना मन हो लिएगा और मुझे कमेंट सेक लाइक बज़रूर कीजे अगर आपके ये वीडियो पसंद आया हो स्टे हल्दी एंड ड्रिंक रिस्पोंसिबली एंड साथ थैंक यू सो मच एंड साइनिंग आओ